हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका दक्षू टेक्टो टिप्स पर आज का हमारा वीडियो है स्प्रेगन वर्सेस रोलर ब्रश पर मतलब वाइट वॉश के लिए या फिर मैं कहूं पुताई के लिए क्या है सबसे बेस्ट स्प्रेगन बेस्ट है या फिर रोलर ब्रश बेस्ट है डिटेल में बात करेंगे इन दोनों के बारे में क्योंकि जब भी हम इनको खरीदने जाते हैं हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है इस वीडियो के बाद आपके सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे और बगल को सब्सक्राइब कर दीजिए बगल में जो बैल आइकन उसको दबा दीजिए ताकि मश्यन और टूल्स के वीडियो सब से पहले आप तक आ सके तो चलिए बिनए टाइम वेस्ट करें स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइस पॉइंट की यह जो इस्प्रेगन है यह आती है अठ्रा सो रुपे से लेके पैटिस सो रुपे तक के बीच में मैं इलेक्रिक इस्प्रेगन की बात कर रहा हूँ ये जो मेरी spray gun है इसका head भार हो जाता है इसमें बहुत सारी varieties आती हैं आपको अलग-अलग type की spray gun देखने को मिल जाएंगी और अगर मैं cordless spray gun की बात करूँ तो उनकी starting 5-6,000 से हो जाती है वही अगर हम roller brush की बात करें तो इनकी starting हो जाती है 60 रुपे से और ये जाते हैं 200-300 रुपे तक तीन टाइप के roller ज्यादा यूज में आते हैं पहला sponge roller, दुसरा cotton roller और तिसरा designer roller अगर आप spray gun से paint कर रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत spray gun का knowledge होना चाहिए मेरा कहने का मतलब है कि आपको spray painting का थोड़ा सा knowledge चाहिए मगर यदि आप roller brush से paint कर रहे हैं तो इतने कुछ knowledge की जरूरत नहीं है जस्ट आप इसको paint में डुबोईए और paint करना start कीजिए अब हम कैसे पता करें कि जो हमारा paint है वो इस nozzle में से भार निकल सकता है की नहीं तो इसके लिए हम लोग use करते हैं ये viscosity tool इसकी मदद से हम पता करते हैं कि paint हमारा nozzle से भार निकल सकता है की नहीं इसके अंदर से यदि आपका paint 20 second से लेके 40 second के अंदर भार निकल जाता है फिर भले वो emulsion हो या distemper हो इसका मतलब यह है कि वो paint फिर इस machine में use हो सकता है देखिए यदि 40 second से उपर हो गए इसका मतलब paint बहुत गाड़ा है वो इस nozzle में से भार नहीं निकलेगा और यदि 20 second से पहले आपका paint इस viscosity tool में से निकल गया इसका मतलब paint बहुत पतला है तो यहाँ पर मैंने एक emulsion paint लेके रखा है अभी हम इसको नापके देखते हैं viscosity tool से तो basically अभी मैंने इसके अंदर पानी नहीं मिलाया यह ज़स गाड़ा ही है तो यहाँ पर मैंने viscosity tool में emulsion paint डाल दिया है और यह stop watch है अब ज़रा मैं इसको start कर देता हूँ यह मैंने इसको start कर दिया है और अब मैं ज़रा इसको छोड़ता हूँ यह दिखिए 6 second 7 second यह हमारा paint निकल रहा है यह मैं आपको दिखाता हूँ hopefully शायद आपको दिख रहा होगा और यह 28 second 29 second paint निकल रहा है 32 second 33 second paint अभी भी निकल रहा है 37, 38, 39, 40 paint अभी भी निकल रहा है 42, 43, 44 मतलब देखिए 45 second होगे मेरा paint निकली रहा है इसका मतलब यह है कि इस paint को 40 second के अंदर निकल जाना चीए था मगर यह बहुत लेट निकला है करीब 55 second तक भार निकला है इसका मतलब यह है कि यह paint बहुत ज़्यादा गाड़ा है हमें इसमें पाली मिलाने की जरूरत है तो ऐसी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इस प्रेगन मशीन के साथ में चलिए अब मैं 80-20 ratio में water mix करता हूँ एक बार और चेक करते है आई हो भाई आपको दिख रहा होगा 4 second, 5 second, 6 second ओ गौड थोड़ा यह पतला हो गया क्योंकि 11 second में ही यह पूरा निकल चुका है भार तो इस प्रेगन में यह पर्शानी होती है मैं आपको reality बता रहा हूँ चलिए वापस से गाड़ा करते हैं 36 second, 37, 38, 39, 40 और लगभग यह कह सकते हैं कि पेंट अब जाके रोग गया 44 second पे तो ठीक है इसमें हम हलका सा पानी और मिलेंगे फिर यह जो पेंट है यह इस नोजल से बाहर निकलने के लिए ready हो जाएगा अब हम बात करते हैं हमारे roller brush की तो roller brush में ऐसा कोई viscosity tool होता नहीं है जस्ट आप paint डालिए और आपका काम चालू हो जाता है for example यह मेरे पास paint है यह मैंने इसमें डाल दिया बस हमें 80-20 का ratio यार रखना है मतलब 80% paint और 20% पानी हाँ यदि आपका paint थोड़ा गाड़ा हो जाए यह आपको लग रहा है कि roller करते वक्त आपको paint बहुत गाड़ा लग रहा है तब फिर आप थोड़ा पानी मिला सकते हैं इस्प्रेगन की तुलना में इसका paint बनाना बहुत ज़्यादा आसान है इस्प्रेगन का एक main problem यह होता है कि हमारा paint दिवार से नीचे गिरता है और यह दो कारण से होता है पहला इस्प्रेग ज़्यादा कर दिया दुसरा पानी का ratio सही नहीं है तो इस्प्रेगन के अंदर आपका perfection होना चाहिए अब जो यह हमारा roller होता है इससे हम access paint को निकाल सकते है इस ट्रेग की मदद से यह देखिए यह मैंने roller में paint लिया अब जो access paint है मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ अब मैं इसको गॉल पे करूँगा तो ना मेरा paint नीचे गिरेगा ना bubbles आएंगे तो यह आप देख रहे थे यह हमारा इस प्रेगन से हमने किया था और यह सारा फिर जो धार है वो नीचे आ रही थी यह अब हम roller brush से ठीक करेंगे यह होता है roller brush का फायदा तो देखा आपने कितने अच्छी finishing आई है और हमारा paint बिल्कुल भी नीचे नहीं गिर रहा है इस प्रेगन को जब ज़्यादा यूज़ कर लेंगे तो आपको इसके carbon brush भी change करवाना पड़ेंगे और थोड़े time बात आपको इसकी servicing भी करवाना पड़ेगी और यदि इसका कोई part damage हो जाए तब फिर वो भी आपको change कराना पड़ेगा इस प्रेगन में जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है वो आती है leakage की और यह जो हमारे roller brush है बेसिकली इत्ती जल्दी खराब होते नहीं है और यदि खराब हो भी गए तो आप इसका sponge change कर सकते हैं देखिए जस्ट ये push fit रहते हैं आप ये sponge fake के नया sponge ला सकते हैं और जस्ट आप इसको ऐसे fit कर लीजिए ये जो इसकी stick है ये तो हमेशे ऐसी रहती है बस आपको sponge change करना रहता है तो अब हम देखते हैं कि हमको time किसमें लगता है मतलब spray gun से हमको time गम लगता है या फिर roller brush से हमको time गम लगता है तो यहाँ पर मैंने two square बनाकें रखे हैं चार-भाई धाय के तो यहाँ पर हम लोग करेगे spray gun से painting और यहाँ पर हम लोग करेंगे roller brush से painting तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो देखा फ्रेंट्स आपने यहाँ पर मैंने क्या है स्प्रेगन से पेंट और यहाँ पर मैंने क्या है रोलर ब्रस से पेंट इस्प्रेगन से पेंट करने में मुझे लगे हैं 28 सेकेंड और रोलर ब्रस से पेंट करने में मुझे लगे हैं 12 सेकेंड इस्प्रेगन से आप बड़े अच्छे से पेंट कर सकते हैं जहां पर single color और बहुत बड़ा space हो बट जहां पर multi color मतलब 2 या 2 से ज़्यादा color हो या फिर छोटा space हो वहाँ पर इस प्रेगन काम नहीं आती इस प्रेगन से आप grills, multi color corners या फिर जो wall के बीच की धार होती है और ceiling को paint नहीं कर सकते हैं जबकि आप roller से कहीं भी paint कर सकते हैं इस प्रेगन में paint ज़्यादा लगता है वहीं roller brush में कम paint में काम हो जाता है काम होने के बाद इस प्रेगन की सफाई बहुत मुश्किल से होती है वहीं आप roller brush की सफाई बड़े आराम से कर सकते हैं तो देखा फ्रेंट्स आपने मैंने आपको दोनों के difference बताए यदि आप मुझसे personally पुछेंगे तो घर की पुताई के लिए तो roller brush ही best है हाँ इस प्रेगन machine भी best हो सकती है जब आपका area बहुत ज़्यादा बड़ा हो और single color हो तो फ्रेंट्स अभी तक के लिए इतना है stay safe and keep watching and yes keep painting